मेरा दोस्त मैक अपनी जिंदगी के सबसे डराव में पल्स कुछने वाला है मैं बस ये बताना चाता हूँ कि मैं किसी से नहीं डर था देखते हैं तुम मुझे नहीं डर आ सकते इसे बंद कर दो आगे बढ़ने के लिए तुम्हें हजार मकडियों के साथ दस मिनट तक सबाइब करना पड़ेगा मकडियों को छोड़ दो आइमर शुरू करो हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मैक ने कहा था कि चाहे कितनी भी कोशिश कर लूँ मैं उसे डरा नहीं सकता तो क्या अब तुम्हें डर लग रहे हैं मेरा मतलब थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत और ये उन डरावने चैलेंजज में से एक है जिसका मैक को सामना करना पड़ेगा अगर वो अपने डर पर काबू पा लेता है तो वो जीतेगा आठ लाख डॉलर्स मैं जूटनी बोलूँगा मैंने जितना सोचा था ये उससे काफी घिनाओना है त्री तू वान इसे उठा दो उठा दो उठा दो ओ ये पहला चैलेंज कंप्लीट करने के लिए कंगाचुलेशन्स अगर मैं को आठ लाख डॉलर का प्राइज जीतना है तो उसे ये सारे चैलेंजेश कंप्लीट करने होंगे जानता हूं तुम्हारी आकउंपर प्त्ति है पर भरुसा करो और इस रांग पर चाळो इसे ऊपर उठाओ तुम गुठ्ले क्यों ठेक रहे हो ये ये है क्या खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ तॉम ठीको नैं नैंशिता है Ohh क्यूटीज। मैं आखों की पट्टी हटा दो दूसरे चैलेंज में स्वागत है अगला डर उचाई का डर है तुम उस प्लैंक पर खड़े होकर इसे अंकलिप कर देना फिर तुम किसी भी चीज से जुड़े नहीं बिल्कुल नहीं और यह बटन दबाकर 200 फीट की उचाई से नीचे गिरना और भरोसा रखना कि मैं तुम्हें पकड लूँगा उपालईया रांषण ऊपड़े तुम काब नहीं हो चाहिब आप मेरा शरीर तो कापीगए ना मैं यहां से नीचे गिरने वाला हूँ वोबिभी बिना किसी हाने चाहँ के हमुझे तो सभी पही नहीं नहीं दिख रही हो संभलकर रहा मैक वैसे में तुम्हें बता दू हाला कि तुम्हें जमीन नहीं दिख रही ही लेकिन तुम बहुत ऊपर हो ओ माई गॉड़ मैक अब तुम्हें बस इसे अंक्लिप करके उस बटन को दबाना है ओ माई गॉड़ मैं चाहता हूं कि इस वक्त तुम मेरी आँखों में देकर कहो कि जब मैं गिरूँगा तब मुझे कुछ ना कुछ पकड़ लेगा कोई चीज जरूर रोक लेगी प्रॉमिस करता हूं ओ माई तुम इस वक्त किसी भी चीज से जुड़े नहीं हो ओ माई गॉड़ कुल चुका है ओ माई गॉड़ तुम यह करने की जरूरत नहीं है अगर तुम चाहो तो हार मान सकते हो और कह सकते हो कि तुम गलत थे और तुम्हें डर लगता है यकिन नहीं होता ए गॉड़ दूड़ गॉड़ आ यह कि ए अगलता है तुम बहूत दूँध लगता है घर लगए लगए वाड़कर नहीं हो टूट। वन गुद लुक माग थेंक यू जिरो क्या पाथ है यह कीन नहीं होता वो कूद गया वो पूरा पागल है अगर आप सोच रहे हैं कि मेरा ये पागल दोस्त माग कॉन है तो ये हमारे एक पुराने चैलेंज वीडियो का कंटेस्टन था मगर जुकी बात यह है कि वो आट लाग डॉलर्स जीत नहीं पाया लेकिन वो उन पैसों को हासल करने के लिए छै मैंसे तीसरे मंजिल पर खड़ा है दो हम बहुच गए यप तुम्हारा अगला चैलेंज ये क्या लाए हो एक पांच डॉलर की कार और उसमें आट लग डॉलर्स भर दिये जैसा कि तुम देख सकते हो ये कार उस जील की तरफ मुड़ी होई है मुझे लगता है कि तुम चा रहे हो कि मैं इस गाड़ी को चला कर जील में जाओं नाइए ये खतरनाख होगा तुम देख सकते हो यहां कोई पैडल नहीं है मतलब तुम इसे जील में चला नहीं सकते है मैं बहुत बड़ा बेवकूफ हूँ मुझे क्यूं लगा कि मैं इसे चला कर जील में डाल सकता हम बेवकूफ इसलिए हम इसे जील में उपर से गिराने वाले हैं. ठीक है Mac? दोनों कान खोल कर सुनो, जैसे हम तुम्हें इस जील में गिराएंगे, कार तुरंट दूबने लगेगी. और इसके पीछे की सीट पर आट लाग डॉलर्स आट डफल बैग में पड़े हैं. तुम इस डूपती हुई कार में से जितने पैसे निकाल पाओगे आगे जाकर सिर्फ उतने ही पैसों के लिए तुम इस वीडियो में कमपीट कर पाओगे और तुम जितने भी पैसे जोड़ोगे उसे हमेशा के लिए भूल जाना लेकिन मुझे लगता है कि में उसे अहसास के बहुत करीब हूँ मैं समझ सकता हो इसके पहले कि हम ये कार गिराए मैं तुम एक ओफ़र देता हूँ अगर तुम हार मान कर कि ये कहते हो कि मैंने तुम आदिया तो मैं तुम एक लाग डॉलर दूँता और हिसाब बराबर ठीक है, समझ गया फुल ठुकरा देगा ऐसा बिल्कुल भी नियुकरा देगा मैं पहले से जाता है मैं पिछली पार से भाहर किया था ऐसा दुबारा नहीं होगा 3, 2, 1 ओ माई गॉड गिरा दो ओ, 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 ओ 30 seconds here अँआ दो ओ, जूट अँआ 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 नआइ, कालव दुटली होगा जल दो अँआ होगा हुआ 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 Oh God Oh अँआ व व व व वो कार ढूप गई और वो भी इतनी जल्दी ओ माई गॉड वो आ गया वो जिन्दा है मैक नोलन उससे वो बैग ले लो ठीक है वो इसे पकड़ो इस चैलेंज की डिरावनी बात ये है कि हर सेकंड वो कार गहरे पानी में ढूपती जा रही है जिससे उससे देखना और उस तक पहुच पाना मुश्किल होता जाता है तो अगर मैक जीत की वो सारी रखम रखना जाता है तो उससे जितनी जल्दी हो सके ये चैलेंज पूरा करना हो गया लेकिन जसा कि आप देख सकते हैं ये काम आसान नहीं है लोलन जाओ इसे लो मैक एक के बाद एक लगातार बैग्स निकालता रहा मैक तुम कमाल के हो हर बीटते पल के साथ कार पानी में और गहराई तक डूपती जा रही है और इसके अलावा मैक को अभी तक इस बात का एहसास नहीं हुआ है कि उन में से दू बैग्स को कार की पिछली सीट पर बांधा गया है डूड मैक एक अक्शिन मूवी में आ सकता है सच में मेरा मतलब वो एक ओलंपिक स्विमर रह चुका है इसलिए ही हमने उसे यह चैलेंज दिया है आ लेकिन वो करीब 40 वीट नीचे है और पानी बहुत जादा थंडा है ऐसे में सांस कैसे रोख सकते हैं अब इस बोट पर साथ लाग डॉलर्स है तुम रूख सकते हो उस बैग को जील के नीचे छोड़ दो हम अगले वाले चैलेंज पर ठीक है उसे फरक नहीं पड़ता इस वक्त वो कार इस 45 फुट गहरी जील के तल पर है जिसकी वजह से अब मैक के लिए एक लाग डॉलर वा कार नहीं दिख रही जिमी ठीक है यह बोट जुक रही है वाव तुम बहुत अथलेटिक हो तुम्हें ये वीडियो जादा पसंद आया या पिछली बार वाला ये वाला वीडियो करीब 10 कुना ज्यादा खतरनाक है जाता हो और हाला कि ये देखने में बहुत ज्यादा खतर होगा है मुक्रियों से भी जादा किना है एक मेटल बॉक्स और आगे बढ़ने के लिए तुम्हें इस बॉक्स में हाथ डालकर इसमें जो भी है इसे बाहर निकालना होगा लेकिन चैलन्ज शुरू करने से पहले तुम्हें पर साइन करना होगा इसमें लिखाए कि तुम्ह होल्स में से एक में अपना हाथ डालो और इसमें कुछ तो है जिसे तुम्हें बाहर निकालना है और डूड मेरे रोंग्टे खड़े हो रहे है ज़रा देखो हो जाग रहा है याने रुको ठीक है शुरू करा है इसने अब तक उसे चुआ भी नहीं जाहे कुछ भी हो जाए एक बार उसे पकड़ने पर उसे बाहर निकाला ही होगा तुमने निकाला है हमारा ब्रैंड न्यू फीस्टिबल्स बार इसमें बिलकुल नहीं ब्रैंडिंग और एक बहतर टेस्ट वाला फॉर्मिला चलो साथ में ट्राइकर देखों मैं तुम पर रहां नहीं करने वाला मै है कि यह काफीन हैं हमारा नया फॉर्मिल यह की जब की ज़्यादा क्रीमी है हमारे पास हर अल-ब्रइवर जो की मुझे पसंद है और यह नए उर वेट्र वेटुचर में ग्लोबली और इसमें वेलिबल होगे मैं यह जानने के लिए की आप इन बारे में क्या सोचते हैं मुझसे और इंतजार नहीं होता ठीक है मैं अगले चैलेंज के लिए तयारो मैं पहले भी इस रूम में आ चुका हूँ और पहले भी मेरे लिए धेर सारे पैसे दाओं पर लगे था मैं एक बात बता हूँ अगर तुम मझे अभी पांच लाख डॉल अगला चैलेंज मैंने अब तक का किया हुआ सबसे खतरनाक चैलेंज है ऐसा नहीं हो सकता तुम इतनी जल्दी सब कुछ समझ गये ने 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 तुम ऐसा नहीं कर सकते जिमी क्या ये समझना इसा अचान था कैसे समझे इस पर तुम्हारा नाम देखकर अरे नहीं इस जाओगे ये डर अच्छा है हाँ पहली बार मैं ये चैलेंज नहीं कर रहा है ओ मैं कॉसिश करूंगा ये डरावने सबने की तरह किसी को इस तरह जंदा गाड़ना गलत लग रहा है पर मज़ेदार भी आराम से ओ ये कितना डरावना है और टाइमर अक तक शुरू भी नही है कहते हुए और अजीव लग रहा है लेकिन क्या तुम मुझे जल्दी गार सकते हो हूं जैसा तुम कहो नहीं है लोगा शुरू हो निकालेंगे और अगर 24 गंटे पूरे नहीं हुए होंगे तो तुम सब हार जाओगे मैं तुम्हारा घर जला दूँगा और हाँ वह सात लाग डॉलर भी हाँ क्या मतलब जला दोगे सब कच लेकिन इस वॉकी-टॉकी को फैंक ना मतलब उसे पहले से पता था मैं जानता हूँ उसने उसे फैंक दिया और मैं वाँ उपर हूँ भी नहीं मुझे खुशी है कि इस बार में उसके अंदर नहीं हो और यह कंफर्म करने के लिए कि मैक अपने ही कब्रा में ना मरे हमने उसी प्रेंड दिया जो कि हमें डिलेक्ली उसका हार्ट रेट और वाइटल बताएगी और नहीं इसके जरीए वो टाइम बिल्कुल नहीं देख सकता मतलब मुझे बस अंदाजा लगाना है कि वक्त क्या हो रहा है यह रही में स्ट्राटीजी मैं दो घंटे तक जागने की पोश मिट जाएगी लेकिन आप देख सकते हैं वह बहुत जल्दी बोर हो चुका था सच कहूं तो इस रूम में ज्यादा कुछ नहीं हो रहा है यही तो मैं चाहता था और मैक का इतनी जल्दी बोर हो जाना हमें यह बताता है कि वह इसमें अच्छा नहीं है क्योंकि अभी यह है कि मैक के लिए वक्त जल्दी बीतेगा पहली रात अपनी कॉफन में लेकिन प्रॉब्लम यह होगी कि उसके लिए यह बताना मुश्किल हो जाएगा कि वह कितने वक्त से दफन है खासकर तब जब वो तीस मिनट से ज्यादा वक्त सो नहीं पा रहा था मुझे कोई अं मैंने सुचा कि मुझे मैक के साथ भी ऐसा ही करना चाहिए मैक ने कॉफिन में जितना ज्यादा वक्त बिताया उतना ही ज्यादा वो वक्त को लेकर गलत था मेरे ख्याल से अभी 16 घंटे हुए है और क्योंकि मुझे इस चैनल पर सस्पेंस बढ़ाने में मज़ा आता है इस चैलेंज के खत्म होने तक मैं आपको भी पता नहीं चलने दूंगा कि कितना वक्त बाकी है और हाला कि मैक इस चैलेंज में 24 घंटे पूरे करना चाहता था यह साफ था कि उसे क्लॉस्ट्रोफोबिया हो रहा था इस कॉफिन में रहना बहुत डरावना है मतलब यह और यहां जितना ज्यादा वक्त रहूंगा उतना मुझे अजीब लगेगा लेकिन जब हमने देखा कि मैक उस रसी की तरफ बढ़ रहा है हम समझ गए कि वो घंटी बजाने के बारे में सोच रहा था यह उस आदमी का चेहरा जो घंटी बजाना चाहता है इसा हो यह नहीं सकता कि 24 घंटे नहीं होया मैं पहले भी इस तरह के एक वीडियो में था जहां मैं कुछ भी नहीं जीत पाया और मुझे यहां आने का दूसरा मौका सिर्फ और सिर्फ आप लोहों की बदालत मिल पा रहा है यह दूसरा मौका भी मिट्टी में मिल जाएगा अगर मैं अनिश्यत रूप से यह नहीं बत करती से टाइम नहीं बताना चाहता तो मैं चुप ही रहोंगा जीमी पता नहीं तुमने यह साथ दिनों तक कैसे किया मुझे यहां बिलकुल भी अच्छा नहीं लग रहा है वैसे तुम्हारे पैरों में खून का जाना कम होने लगा है और तुम्हारी पीट तुम्हारे शर और अब जब मैक अपना फैसला ले चुका है मेरे लिए बस एक काम करना बाकी रह गया था जब तक हम तभी निकाल रहे हैं मैं शौपिफाई के बारे में बता सकता हूँ क्या तुम मजा कर रहे हो यह के इसा प्लाटफोर्म है जो अंत्रेजियो को अपनी मन्जिल तक पहुचने में मदद करता है अपना खुद का बिजनश शुरू करना मकडिवों की साथ बन्द होने या जिंदा दफ़न होने की तरह डराबना हो सकता है अगर मैं अपना खुद का बिजनस शुरू नहीं करता तो मैं अंटाक्टिका जैसी कमाल की जगहों पर जाकर आपके लिए वीडियोज नहीं बना पाता और जिस तरह अर्बो लोगों ने शॉपिफाई के साथ अपना बिजनस शुरू किया है आप भी अपना बिजनस शुरू कर सकते हैं वो भी अभी मैक जानना है तुम अंदर कितने वक्त से हो? मुझे लगता है कि तुम मुझे बाहर निकालने के बाद ही बताऊगे तुमने सही कहा और अपना खुद का बिजनस होने का फायदा ये है कि मैं अपने दोस्त को सूपर बोल में भेजने जैसा काम कर सकता हूँ मैक, काल और नोलन इन दोनों के नाम के फुटबॉल सेल पर हैं और जिसके फुटबॉल सबसे ज्यादा बिकेंगे मैं उसे सूपर बोल का एक टिकेट दूँगा और दूसरे को जिन्दा जमीन में गार दूँगा अब बस इससे फरक पड़ेगा कि आप शॉप अप डाउन अब इस से कम हुआ तो तुम साथ लाग हार जाओ अहां लगता है मुझे उल्टी हो जाएगी थी टू वान मुझे डर लग रहा है कॉंग्राचुलेशन्स मैक इसका मतलब है कि तुम सिर्फ एक चैलेंज दूर हो यह सारा पैसा जीतने से चलो चले शाहिए तुम्हें पहले नहा लेना चाहिए हाँ जानता हूं मुझसे बदबु आ रही है अब तक इस वीडियो में मैक ने मुझे जाहिए कि उसे डराना बहुत मुझकिल है लेकिन शैद इस वीडियो का आखरी चैलेंज मैक का सबसे डरावना सपना होगा और ऐसा इसी लिए क्योंकि इस वीडियो का आखरी चैलेंज उस चैलेंज की हूबहू नकल है जिस पर वो पिछली बार बुरी तरह से हारा था पलता था नहीं देख रहा लगा're !!! अगें बंद रखना ठोल न मत अपनी आखें मत खोलना चलते रहो म्त खोलना मत खोलना ठीक है अब खोल दो इने अभ्य ने अट यह वापस नहीं करते हो.. मैं यह वापस नहीं करना चाहता है यहां आखरी चालेंज और सफलता का डॉला हमने वो सेट वापस बनाया है जहां तुम हमारे वीडियो में आठ लाख डॉलर्स हारे थे और पिछली बार की तरह नियम बहुत ही आसान है यहां चार स्टेज़ पर एक कुकी है जिसमें एक श यह मेरे लिए एक डरावने सपने जैसा है मैं यहां खड़े रहना नहीं चाहता है अच्छा है क्योंकि मेरे पास एक ओफर है तुम अभी हार मान के यह तीन लाख डॉलर ले जा सकते हो यह तुम रिस्क ले सकते हो और यह आखरी चैलेंज कंप्लीट करके साथ लाख डॉल खोए होंगे भक्का ना यह पागल हो रहा है मैं जानता हूं यह मुश्किल है लेकिन तुम्हें यहां एक फैसला लेना होगा क्या तुम तीन लाख डॉलर लेकर यहां से जाना चाहोगे या इस आखरी चैलेंज के लिए जोखिम उठाओगे अच्छा ठीक है मैं तयार हू तो इस बार भी मैं तुम्हें ठीक इतना ही वक्त देने वाला हूँ चलो शुरू हो जाओ इसे खोलते बक्त मत तोड़ना बहुत अच्छे इस बार यह बहुत तेज है लेकिन जल्दबाजी में गडबड हो सकती है क्योंकि अगर कुकी टूटी तो यह हार जाएगा 54 मिनिट्स ओ वाव इतना जल्दी हो गया सकन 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 आगे बढ़रो यह पिछली बार से बहुत तेज है मैं इस सर्कल को आराम आराम से धीरे धीरे निकालूंगा जल्दी करो यह बहुत अच्छा कर रहा है इसे खोलना इतना मुश्किल क्यों है शाद इसलिए कि तुम जल्दबाजी कर रहे हो मैं तुम्हारी मदद करूँ खोलो इसे ठीक है आई बैर पकड़ो इसे खोलना मुश्किल है क्या कर रहे हो मैं इसकी जिम्मेदारी नहीं लेना चाहता ज़रा संभल कर देखा जाए तो मैक की स्ट्राटेजी सही है वो आसान शेप्स जल्दी कर रहा है ताकि अंब्रेला में वक्त मिल सके जहां वो आठ लाग डॉलर्स हारा था तुम्हारे पास अब भी 32 मिनट्स पाकी है हां लेकिन मुझे वो 32 मिनट्स अंब्रेला के लिए चाहिए उसे करना बहुत मुश्क थोड़ा आसान बनाना शाहिए था ना जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है तुम्हारे पास बहुत टाइम है मेरे हिसाब से तुम्हें वक्त लेना चाहिए क्योंकि यह जरा मुश्किल है यह वाला काफी मुश्किल है लेकिन अम्रेला जितना नहीं मुझे उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बचाना है यह कितना मुश्किल है ओ माई गॉड़ मुझे अब इसकी जरूरत नहीं है मतलब इसके पास अब भी 29 मिनट्स बचे थे इसने पिछले दो चार मिनट्स में कर लिये थे पदा नहीं मैंने ऐसा क्यों क्यों है ओ मैं गॉड़ मैंने फिर से वही किया आओ मुझे अपना हाथ दो नहीं जीमी प्लीज मैं अभी नहीं जाना चाहता है मुझे ये भी नहीं बता मुझे कैसा मैंसूस करना चाहिए अजया उठो मेरे पास बहुत वक्त था मुझे अब भी मैं पता कि तुम इतनी जल्दी में क्यों थे वह अंब्रेला मैं जानता हूं अब्रेला में बहुत ज्यादा वक्त लगता है हाँ ओके मैक ने मुझसे इस वीडियो में कहा था कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता जिससे वो डर जाए और उसे मकडियों के बीच एक डूपती हुई कार और ऐसे चैलेंजिस देने के बाद मुझे उस पर यकीन होने लगा था तेंक यू उसे सिर्फ एक ही चीज डराने में काम्याब हुई अपनी खुद की असफलता का डर लो मैं चला मैक को एक कुकी देने के लिए सबस्क्राइब करें